दोस्तों फाइनली Bihar Polytechnic 10वीं लेवल और जो 12वीं लेवल पे फॉर्म आती है, जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन की जो तिथि है जारी कर दी गई है। इसमें पूरी जानकारी आपको बता दी गई है कि इस फॉर्म को कौन से अभ्यर्थी भर सकते हैं, साथ ही साथ आपको अप्लीकेशन फ़ी कितने देने होंगे, उसके अलावा आपकी एज क्या होगी, उसके अलावा भी बहुत सारी जानकारी है, जैसे डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा, कैसे अप्लाई कर पाएंगे, वो सारी जानकारी इस video में आपको बताने जा रहा है। रिक्वेस्ट है कि इस video को अंत तक देखिएगा, पूरी जानकारी समझ में आ पाएगी। पूरी जानकारी आप चाहे तो online update S T M dot in के Website पर जाकर रीड आउट कर सकते हैं, जो कि शॉर्टकट तरीके से मिल जाएगा। गूगल ओपन करेंगे, सर्च करेंगे online update S T M, first website आपके सामने खुलेगा online update S T M dot in का, जिस पर क्लिक करेंगे और लेटेस्ट अपडेट या डायरेक्ट नीचे एडमिशन वाले सेक्शन में आएंगे, Bihar Polytechnic एडमिशन आपको मिलेगा, जिस पर क्लिक करना है, जिसमें आपके एडमिशन के रिगार्डिंग पूरी जानकारी बताई गई। सबसे पहले इसका शेड्यूल समझते हैं कि कब क्या होने वाली है। जैसे आपका फॉर्म फिलअप की जो प्रक्रिया है 22 तारीख से स्टार्ट होगी, जो कि अंतिम तिथि इसका निर्धारण है 16 मई 2023 तक फॉर्म चलेगी। इसमें आपको पेमेंट करने के लिए एक दिन एक्स्ट्रा मिलेगा, 17 तारीख तक आप पेमेंट कर सकते हैं। फॉर्म भरने में कोई अगर आपको गलती होती है तो करेक्शन कर सकते हैं। 18 से 20 मई तक इसका डेट है। अभी एग्जाम का कोई डेट अनाउंस नहीं हुआ है, यह जो अनुमानित है कि ये जून से जुलाई तक आपकी जो है हर हाल में आपका एग्जाम भी कंडक्ट करा लेगी। एज की बात करें तो देखिए अलग अलग इसमें चार प्रकार के कोर्स है, चारों के लिए एज अलग अलग है। जैसे पीई के लिए कोई अप्लाई करेंगे तो कोई एज लिमिट नहीं है, वही पीपीई के लिए कोई अप्लाई करेंगे तो इसमें मिनिमम आपकी एज 19 वर्ष होनी चाहिए, मैक्सिमम कोई निर्धारित नहीं है। पीएमएम के लिए जो आवेदन करेंगे उसका 15 से 35 वर्ष होगी, पीएम के लिए जो आवेदन करेंगे उनका 17 से 35 वर्ष उनकी उम्र होगी। उसके अलावा अदर पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो 17 से 32 वर्ष आपकी जो है उम्र होनी चाहिए। अब यहाँ पर देखिए आवेदन शुल्क क्या देने पड़ेंगे समझना जरूरी है। यहाँ पर हमने आपको क्लियर किया, ऊपर में आप देखेंगे चार अलग अलग कोर्स है, चारों कोर्स के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको अलग अलग पैसा पे करने होंगे। अगर कोई बच्चा अगर एक कोर्स के लिए अप्लाई करता है तो एक कोर्स का आपका जो फी लगेगा वो साढ़े सात सौ रुपया रहेगा, जो कि जनरल पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग यानी जनरल ओबीसी ईबीसी वाले जो कैंडिडेट होंगे उनको इतना देना होगा। बाकी बात एससी एसटी दिव्यांग होंगे उनको चार सौ अस्सी रुपये पेमेंट करने होंगे एक कोर्स के लिए। वही कोई दो कोर्स के लिए अप्लाई करते हैं तो उसमें सौ रुपये आपको बढ़ जाएगा और आपके इसमें भी सौ रुपया बढ़ेगा। अगर वही आप तीन कोर्स के लिए अप्लाई करेंगे तो दो सौ रुपया बढ़ेगा। इस प्रकार आपका जो है सौ सौ रुपया बढ़ता चला जाएगा। कोई बच्चा अगर चाहते हैं चारों कोर्स में अप्लाई करना, वो वो इसके योग्य है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लीकेशन फ़ी यही है कि आपको एक्स्ट्रा कुछ पे करना होगा। अब बात करते हैं इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कौन सा कोर्स कौन कैंडिडेट कर सकते हैं। देखिए, कोई कैंडिडेट अगर पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग यानी पीई करना चाहते हैं तो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है दसवीं पास होनी चाहिए। कोई बच्चा अगर चाहता है पी पीई करना यानी पार्ट टाइम पॉलिटेक्निक इंजीनियरिंग करना तो आपको कम से कम दसवीं पास होनी होगी, साथ ही साथ दो सालों का आईटीआई आपका होना चाहिए। उसके अलावा पैरामेडिकल डेंटल अगर कोई करना चाहते हैं तो इसके लिए आपका मिनिमम टेंथ पास होनी चाहिए, साथ ही साथ टेंथ में आपका साइंस और इंग्लिश सब्जेक्ट मैंडेटरी है, ये होनी ही चाहिए। पैरामेडिकल अगर कोई करना चाहते हैं तो कम से कम आपको जो है डिप्लोमा इन फार्मेसी होनी चाहिए, ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। ये डिप्लोमा इन फार्मेसी के लिए ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। आपको ट्वेल्थ में फिजिक्स, केमिस्ट्री, इंग्लिश होना कंपलसरी है और या तो आप मैथ या बायो दोनों में से कोई भी आपका होगा तभी आप इसको कर सकते हैं। जीएनएम के लिए बात करें तो ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है विथ फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ, और साथ ही साथ आपका साइंस सब्जेक्ट होनी चाहिए जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो होना ज़रूरी है और इंग्लिश सब्जेक्ट भी होना चाहिए। एएनएम कोई करेंगे तो ट्वेल्थ पास होगी मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क्स के साथ और आपका जो एक सब्जेक्ट इंग्लिश इसमें होना कंपलसरी है। रेस्ट जो भी सब्जेक्ट है, जो भी कोर्स है, उस कोर्स के लिए साइंस स्ट्रीम वाले जो अभ्यर्थी है आवेदन करेंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इंग्लिश वाले। देखिए, डॉक्यूमेंट इसके लिए कुछ देने पड़ेंगे। डॉक्यूमेंट के जानकारी हम आपको बता दें, जैसे इसमें आपको एक मोबाइल नंबर की आवश्यकता होगी, उसके अलावा एक पासपोर्ट साइज रिसेंट का फोटो होनी चाहिए, उसके अलावा आपका जो है सिग्नेचर होनी चाहिए, उसके अलावा एक आपका वैलिड मोबाइल नंबर होनी चाहिए और एक ईमेल आईडी होनी चाहिए। और आपका जो मार्कशीट होगा, जो मार्कशीट अगर मान लीजिए आप टेंथ लेवल पे अप्लाई करते हैं तो टेंथ का होगा तो आप दे सकते हैं, या उसकी डिटेल आपको डालनी होगी। ट्वेल्थ का है तो उसका डिटेल डालना होगा। अगर आप आरक्षण वाले जो कैटेगरी से आते हैं तो आपको जो पेमेंट के लिए जो छूट मिलती है तो कास्ट सर्टिफिकेट भी मांगी जा सकती है। तो इन डॉक्यूमेंट को आपको रेडी रखना है। आवेदन आपकी जो होगी आठ स्टेप में होगी। सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें आपको कुछ बेसिक जानकारी, नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी ये सब डालकर आप रजिस्ट्रेशन करेंगे। फिर आपको व्यक्तिगत जानकारी यानी पर्सनल डिटेल डालनी होगी। उसके बाद आपको जब नीचे आएंगे तो थर्ड स्टेप आपकी होगी जिसमें आपको फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करना है। फोर्थ स्टेप में आपकी योग्यता यानी जहाँ तक आप पढ़े हैं हुए हैं उनकी जानकारी देनी, फिर फॉर्म का प्रीव्यू आएगा, फिर ऑनलाइन माध्यम से इसका भुगतान करना होगा। फिर आपको क्या करना होगा, इसका जो पार्ट ए और बी जो होता है इसको डाउनलोड करना है, क्योंकि ये काउंसलिंग के समय आपको मदद करेगा और इसका प्रिंट निकाल कर रख लेना है। आवेदन प्रक्रिया 22 तारीख से स्टार्ट होगी, तो इसी Website पर आकर आप यहां से अप्लाई कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने उपलब्ध करा दिया। और पूरी जानकारी अगर आप चाहते हैं पढ़ना तो डायरेक्ट इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और साथ ही साथ अगर चाहते हैं सिलेबस देखना तो इस पर क्लिक करके सिलेबस भी डाउनलोड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन में भी वही जानकारी दी गई जो हमने आपको शॉर्टकट तरीके से बताने की कोशिश किया। जैसे ही इसका लिंक एक्टिव होता है कल एक डिटेल video आ जाएगा, उस video को देखकर ही फॉर्म को भरिएगा। आपका फॉर्म किसी भी प्रकार की समस्या और किसी भी प्रकार के मिस्टेक नहीं होगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।